कांग्रेस नेता Rahul Gandhi भारत जोड़ो यात्रा का दूसरा पार्ट जल्द ही शुरू करेंगे। खास बात यह है कि इस बार भी यात्रा राजस्थान से होकर निकलेगी। यात्रा का रूट दक्षिण जिलों से निकालने की तैयारियाँ चल रही हैं। चुनावी माहौल को देखते हुए Rahul Gandhi आदिवासी वोटर्स को साधने का प्रयास करेंगे। उनका यह दौरा राजस्थान की 10 लोकसभा और 60 के करीब विधानसभा क्षेत्रों पर फोकस करते हुए फाइनल किया जाएगा। यात्रा 15 अगस्त या 2 अक्टूबर से शुरू होने की संभावना है। पूरी यात्रा का रूट करीब 3400 से 3600 किलोमीटर लंबा होगा। राजस्थान में यह कम से कम तीन से चार जिलों के करीब 300 किलोमीटर का एरिया कवर करेगी। कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता पवन खेड़ा ने भास्कर को बताया कि यात्रा के फाइनल रूट पर जल्द ही एस्क के स्तर पर दिल्ली से यात्रा का पूरा ब्यौरा जारी किया जाएगा। भारत जोड़ो यात्रा की तैयारियों को राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे अंतिम रूप दे रहे हैं। तिथि कौन सी होगी, इस पर अंतिम निर्णय भी खड़गे ही करेंगे। यात्रा गुजरात के पोरबंदर से शुरू होकर अहमदाबाद पहुंचेगी। अहमदाबाद के बाद क्या रूट होगा, इसकी तीन संभावनाओं पर विचार चल रहा है। यात्रा को वहाँ से राजस्थान और फिर मध्य प्रदेश में किस तरह से प्रवेश करवाया जाए। पिछली बार दक्षिण से उत्तर, केरल से कश्मीर की यात्रा में भी राजस्थान शामिल था। तब यह यात्रा झालावाड़ से प्रवेश कर अलवर के रास्ते हरियाणा में चली गई थी। इस बार राजस्थान के दक्षिणी जिलों को रूट मैप में शामिल किया जा सकता है। इनमें दक्षिण राजस्थान के सिरोही, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा और दक्षिण पूर्वी राजस्थान के चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, झालावाड़, बारां आदि को शामिल किए जाने की ज्यादा संभावना है। जानकारी के मुताबिक तीन संभावित रूट बनाए गए हैं। ये क्या होंगे, आइए जानते हैं। पहला संभावित रूट अहमदाबाद के बाद यात्रा उदयपुर, चित्तौड़गढ़, कोटा, झालावाड़ होते हुए मध्य प्रदेश में प्रवेश करेगी और फिर छत्तीसगढ़ जाएगी। इन तीनों राज्यों में विधानसभा के चुनाव दिसंबर में संभावित हैं। छत्तीसगढ़ से यात्रा पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल, असम होते हुए अरुणाचल प्रदेश तक जाएगी। दूसरा संभावित रूट इसमें यात्रा अहमदाबाद से गोधरा, दाहोद के रास्ते से राजस्थान में एंटर होगी और बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़ होते हुए मध्य प्रदेश में नीमच मंदसौर के माध्यम से प्रवेश करेगी। फिर मध्य प्रदेश इंदौर या भोपाल में से किसी एक शहर को छूकर छत्तीसगढ़ की तरफ बढ़ेगी। छत्तीसगढ़ से यात्रा पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल, असम होते हुए अरुणाचल प्रदेश तक जाएगी। तीसरा संभावित रूट पोरबंदर से सीधे माउंट आबू, सिरोही जिले में प्रवेश कर उदयपुर, डूंगरपुर व बांसवाड़ा के इलाकों से होते हुए रतलाम, मध्य प्रदेश में यात्रा प्रवेश कर सकती है। राष्ट्रीय प्रवक्ता पवन खेड़ा की माने तो इस बार यात्रा छोटी होगी, इसलिए तीनों में से जिस भी सबसे छोटे रूट के माध्यम से राजस्थान को शामिल करना संभव होगा वो अपनाया जाएगा। Rahul Gandhi ने अपनी पिछली यात्रा में भी आदिवासियों और पिछड़ों की समस्याओं और राजनीतिक आकांक्षाओं पर बहुत बात की थी। वे अक्सर कहते थे कि आदिवासियों को भाजपा वनवासी, वन में रहने वाले कहती है, जबकि वे उस स्थान के मूल निवासी, आदिकाल से रहने वाले होते हैं। ऐसे में Rahul Gandhi राजस्थान के आदिवासी बहुल इलाकों जैसे सिरोही, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, बारा आदि को छूना चाहते हैं, ताकि वे राजस्थान की राजनीति पर अपनी बात भी कह सकें और आदिवासियों के प्रति अपनी राजनीतिक प्रतिबद्धता भी दोहरा सकें। फोकस 10 लोकसभा और करीब 60 विधानसभा राजस्थान में उदयपुर, जयपुर ग्रामीण, दौसा, अलवर, टोंक सवाई माधोपुर, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, कोटा बूंदी, धौलपुर, करौली, जालोर, सिरोही जैसे 10 लोकसभा क्षेत्रों में आदिवासी पहले, दूसरे या तीसरे नंबर के सबसे बड़े मतदाता हैं। ऐसे ही करीब 60 विधानसभा सीटों पर भी आदिवासी प्रभावशाली हैं। ऐसे में Rahul Gandhi इन सीटों को इस यात्रा के जरिए सीधे प्रभावित कर सकते हैं। राजस्थान में कांग्रेस 2014 और 2019 में इन सीटों सहित सभी 25 लोकसभा सीटें हार चुकी हैं। ऐसा राजस्थान के राजनीतिक इतिहास में पहली बार हुआ था। अब Rahul Gandhi चाहते हैं कि राजस्थान में 2024 की यह तस्वीर बदल जाए। राजस्थान से जब भारत जोड़ो यात्रा के दौरान Rahul Gandhi के साथ कमअशोक गहलोत, पूर्व डिप्टी सीएम Sachin Pilot और प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा यात्रा शुरू होने के बाद राजस्थान पहुंचने में करीब 25 से 30 दिन लगेंगे। Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा के दौरान अवकाश सहित रोजाना करीब 23 से 25 किलोमीटर तक पैदल चलने का रूटीन रहता है। ऐसे में पोरबंदर से करीब 600 किलोमीटर दूर राजस्थान का बॉर्डर है। यात्रा जब भी शुरू होगी तो उसके बाद राजस्थान पहुंचने में करीब 25 से 30 दिनों का समय लगेगा। अगर Rahul Gandhi 15 अगस्त से यात्रा शुरू करते हैं तो संभावना है कि वे 10 अक्टूबर के आसपास राजस्थान में प्रवेश कर जाएंगे। राजस्थान में कितनी लंबी होगी Rahul Gandhi की यात्रा? राजस्थान में यह यात्रा जिस भी रूट से शुरू होगी तो करीब 300 किलोमीटर का सफर तय करेगी। इन 275 से 325 किलोमीटर को पूरा होने में लगभग 15 से 18 दिन लगेंगे। सबसे छोटा रूट मैप बांसवाड़ा से प्रतापगढ़ वाला हो सकता है, जो करीब 10 दिनों में पूरा हो सकता है। पिछली यात्रा में Rahul Gandhi ने राजस्थान में कुल 520 किलोमीटर पैदल चलकर 6 जिलों को कवर किया था। इस यात्रा में कुल 18 दिन लगे थे।
राजस्थान के किन नेताओं के पास रहेगी यात्रा की जिम्मेदारी? मुख्यमंत्री अशोक गहलोत सहित प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा और पूर्व डिप्टी सीएम Sachin Pilot को इस यात्रा की प्रमुख जिम्मेदारी सौंपी जाएगी। पिछली बार भी इन नेताओं की प्रमुख भूमिका रही थी, चूँकि यात्रा में आदिवासी जिले भी कवर होंगे। ऐसे में मंत्री महेंद्रजीत सिंह सहित मौजूदा कैबिनेट के कई चेहरे भी यात्रा में शामिल रहेंगे। पिछली बार भारत जोड़ो यात्रा ने मध्य प्रदेश से राजस्थान में प्रवेश किया था। इस बार राजस्थान से मध्य प्रदेश में प्रवेश करेगी। पिछली बार यात्रा झालावाड़ से प्रवेश कर बूंदी, सवाई माधोपुर, दौसा, अलवर होते हुए पूर्वी राजस्थान को कवर कर हरियाणा में चली गई थी। इस बार यात्रा दक्षिणी राजस्थान को कवर करेगी। Rahul Gandhi आ सकते हैं जयपुर। Rahul Gandhi पिछली बार भी यात्रा के दौरान एक दिन के लिए जयपुर आए थे। उस वक्त राज्य सरकार और कांग्रेस ने अल्बर्ट हॉल पर कार्यक्रम रखा था। इस बार भी Rahul Gandhi यात्रा से पहले या यात्रा के दौरान जयपुर भी आ सकते हैं, ताकि राजधानी से पूरे राजस्थान में राजनीतिक संदेश दिया जा सके। यात्रा की शुरुआत करने के लिए 15 अगस्त और 2 अक्टूबर की तिथियों पर विचार किया जा रहा है। दोनों ही डेट का अपना विशेष प्रतीकात्मक संदेश है। एक दिन देश का स्वतंत्रता दिवस है तो दूसरा दिन राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की जन्मतिथि। लेकिन यात्रा का रूट 3000 किलोमीटर से ज्यादा लंबी है और उधर दिसंबर के प्रथम सप्ताह तक रूट में कवर होने वाले तीन राज्यों राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में चुनाव प्रस्तावित हैं। ऐसे में सभी बड़े नेता भूपेश बघेल, दिग्विजय सिंह और राजस्थान में सीएम अशोक गहलोत, गोविंद सिंह डोटासरा, Sachin Pilot आदि भी चुनावी गतिविधियों में व्यस्त होंगे। इसलिए ज्यादा संभावना इसी बात की है कि यात्रा 2 अक्टूबर से पहले ही शुरू हो जाए।